Hello guys, welcome to my channel letscrackjudiciary. So guys, आज हम juvenile justice act में चैप्टर एट्थ करेंगे और सेक्शन 56 से लेके 73 डील करते हैं अडॉप्शन से। तो अडॉप्शन में इंडिया में अडॉप्शन या फिर इंडिया से बाहर जो अडॉप्शन होता है उसके रिगार्डिंग कुछ रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, तो वो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इससे पहले 1 से लेके 55 मैंने कवर करवा दिए हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड है, आप वहां जाके उन्हें देख सकते हैं। चलिए सेक्शन 56 स्टार्ट करते हैं। अडॉप्शन। अडॉप्शन को एक तरह से डिफाइन किया गया है, ठीक है, 56 में डिफाइन किया गया है अडॉप्शन है क्या। तो अडॉप्शन है कि राइट टू फैमिली, यानी कि एक फैमिली का हक होना किसके लिए, जो ऑर्फन है, अबेंडन है या फिर सरेंडर है। तीन तरह के वर्ड यूज होंगे, तो बार-बार शायद मैं ना लिखूं अगर नोट्स में तो आप समझ जाइएगा अडॉप्शन किन किन का, ऑर्फन, अबेंडन और सरेंडर्ड चिल्ड्रन। सरेंडर्ड हम पहले पढ़ के आए थे कि जो पेरेंट्स हैं वो भी सरेंडर कर सकते हैं, जो फिजिकली इनकैपेसिटी है जिनकी या फिर कोई ऐसी इलनेस है तो वो सरेंडर्ड कर देते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट सब सेक्शन कहता है adoption shall be resorted to for ensuring right to family, उन्हीं तीन बच्चों के लिए, as per the provision of this act, the rules made thereunder and the adoption regulations framed by the authority. First में है right to family है for orphan, abandoned and surrendered child. Okay, उसके बाद है अडॉप्शन जो है एक रिलेटिव से दूसरे रिलेटिव में भी हो सकता है, इरेस्पेक्टिव ऑफ देयर रिलीजियन, यानी कि कोई मैटर नहीं करता रिलीजियन में कि मान लो आप कोई और रिलीजन से अगर रिलेटिव हैं और हो सकता है वो दो अलग-अलग रिलीजन से हों, ऐसा भी हो सकता है। अगर रिलेटिव भी हो सकते हैं दूसरी कास्ट से, मानो लड़की की कहीं और शादी कर दी और उसके कज़न हैं पहले वाले, तो शादी से पहले वाले, तो वो अलग-अलग कास्ट में, अ, अलग, सॉरी, अलग-अलग रिलीजन में आ सकते हैं। तो वही बात करता है इरेस्पेक्टिव ऑफ देयर रिलीजन, आप एक रिलेटिव से दूसरे रिलेटिव भी अडॉप्शन कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड सबसेक्शन कहता है कि हामा यानी कि हिंदू अडॉप्शन मेंटेनेंस एक्ट में जो प्रोविजन है वो यहाँ पे कुछ अप्लाई नहीं होगा। यानी कि मान लो एच ए एम ए में कुछ रूल्स लिखे गए हैं कि इस तरह की चीज़ें होंगी और डिफरेंस होगा, वो यहाँ पे अप्लाई नहीं होंगे। Nothing in this act shall apply to adoption of children made under the provision of HAMA. ठीक है, वाइस वर्सा लिख दिया है कि हामा जो है ये वाले इस एक्ट के रूल वहाँ अप्लाई नहीं होंगे और वहाँ वाले यहाँ अप्लाई नहीं होंगे, ठीक है। फोर्थ में है कि इंटर कंट्री अडॉप्शन भी हो सकता है एज पर कारा। कारा मैंने आपको पहले डेफिनेशन करवाते वक्त भी बताया था, ठीक है। चाइल्ड अडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी होता है और इस अथॉरिटी के रेगुलेशन के तहत ही इंटर कंट्री अडॉप्शन हो सकता है। और सब सेक्शन फिफ्थ बात करता है पर्सन हु टेक्स और sends a child to foreign country, यानी कि मान लो कोई पर्सन है और बिना कोई प्रोविजन इस एक्ट के और वो वहाँ पे दूसरे फॉरेन कंट्री में जो है बच्चे को अडॉप्ट करवा देता है और कोई प्रोविजन अप्लाई नहीं करता है तो पनिशेबल ऑफेंस होगा। हम आगे पढ़ेंगे सेक्शन 80 में जो पीनल प्रोविजंस होंगे उनमें ये डिफाइन अलग से किया गया है, तो सेक्शन 80 वहाँ पे लग जाएगा, ठीक है। सेक्शन 57 में बात करते हैं eligibility of prospective adoptive parents. Prospective के आगे लिख लेना पॉसिबिलिटी, यानी कि अडॉप्टिव पेरेंट्स जो होने वाले हैं, जो पॉसिबिलिटी है कि वो हो सकते हैं, तो इसीलिए बार-बार प्रोस्पेक्टिव अडॉप्टिव पेरेंट्स लिखा गया है पूरे बाकी प्रोविजंस में, तो उसका मतलब होगा होने वाले अडॉप्टिव पेरेंट्स। फर्स्ट सबसेक्शन में क्वालिफिकेशन की बात करता है कि फिजिकली फिट होने चाहिए, फाइनेंशियली साउंड होने चाहिए, मेंटली अलर्ट और मोटिवेटेड होने चाहिए कि वो एक बच्चे को अडॉप्ट करें। For providing a good upbringing to him, यानी कि मोटिवेशन किसके रिगार्डिंग होगी, जो उनकी अपब्रिंगिंग है वो अच्छी वो कर सके, उसके लिए वो मोटिवेटेड होंगे। सेकंड बात करता है in case of a couple, मान लो कपल है तो उसमें दोनों स्पाउसेस जो हैं उनकी कंसेंट होना ज़रूरी होगा। और थर्ड सबसेक्शन कहता है मान लो सिंगल हैं यानी कि कपल नहीं है या फिर डिवोर्सी हैं, तो उस केस में कंसेंट ऑब्वियसली वहाँ पे नहीं होगी, लेकिन वो ले सकते हैं किसी बच्चे को अडॉप्शन में, और जो भी अथॉरिटी के रेगुलेशंस होंगे वो उन्हें फुलफिल करने पड़ेंगे। फोर्थ सबसेक्शन कहता है कि जो मेल होगा यानी कि सिंगल मेल होगा, अ, अगर कपल है तो वो ले सकता है, अपोजिट सेक्स में यानी कि गर्ल चाइल्ड अगर होगी तो वो नहीं ले सकता, यानी कि सिंगल मेल एक लड़के को तो अडॉप्ट कर सकता है लेकिन एक लड़की को अडॉप्ट नहीं कर सकता इस एक्ट में। ध्यान रखिएगा, a single male is not eligible to adopt a girl child. Fifth में है any other criteria that may be specified in the adoption regulations framed by the authority. और कोई क्राइटेरिया है वो भी जो भी स्पेसिफाई करेगी अथॉरिटी वो भी आपको फुलफिल करना पड़ेगा।
ठीक है, उसके बाद है सेक्शन 58। सेक्शन 58 कहता है procedure for adoption by Indian prospective adoptive parents living in India, यानी कि इंडिया में जो अडॉप्शन होगा उसका क्या-क्या प्रोसीजर होगा। ठीक है, फर्स्ट सबसेक्शन कहता है Indian prospective adoptive parents living in India irrespective of their religion. ठीक है, हामा में तो वो हिंदू के लिए ही है, लेकिन यहाँ पे कोई भी रिलीजन का पर्सन होगा जो इंडिया में रहता है वो प्रोस्पेक्टिव अडॉप्टिव पेरेंट्स हो सकता है, प्रोस्पेक्टिव अगेन पॉसिबिलिटी। ठीक है, इफ इंटरेस्टेड टू अडॉप्ट, अगर वो इंटरेस्टेड है किसी ऑर्फन, एबेंडन और सरेंडर्ड चाइल्ड को अडॉप्ट करने के लिए, may apply for the same, तो वो एप्लीकेशन डालेगा स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी में in the manner as provided in the adoption regulations framed by the authority. जो भी एजेंसी का फॉर्मेट होगा regarding the application for adoption वो आपको फॉलो करना पड़ेगा। सेकंड बात करता है सबसेक्शन की एजेंसी जो होगी फिर एक होम स्टडी रिपोर्ट बनाती है उन पेरेंट्स के रिगार्डिंग। इस रिपोर्ट में बेसिकली होता है कि पेरेंट्स की कोई हिस्ट्री नहीं तो नहीं है इलनेस वगैरह की, या फिर उनकी हिस्ट्री किस तरह की है, यानी कि कोई उन्होंने ऑफेंस वगैरह तो नहीं किया, जो भी उन्होंने पास्ट में उनका कंडक्ट रहा है टुवार्ड्स सोसाइटी, टुवार्ड्स उनका आपस में कैसा है, कहीं वो लड़ते ज़्यादा झगड़ते तो नहीं हैं, और ज़्यादा अगर वो झगड़ेंगे तो फिर वो एक बच्चे को कैसे अडॉप्ट करेंगे, ये सब चीज़ें होती हैं जो इस रिपोर्ट में तैयार की जाती हैं। तो these regarding upon finding them eligible will refer a child declared legally free for adoption to them. ठीक है, उसके बाद एक चाइल्ड जो डिक्लेयर हो चुका है लीगली फ्री फॉर अडॉप्शन, हम पहले वाले सेक्शंस में पढ़ के आए हैं, उन्हें दे दिया जाएगा along with the child study report and medical report of the child. अब हो सकता है चाइल्ड जो है उसकी कोई मेडिकल हिस्ट्री रही हो तो वो भी पूरी उनको दे दी जाएगी तैयार, जो भी उनकी रिपोर्ट होगी रिगार्डिंग चाइल्ड स्टडी रिपोर्ट, यानी कि उसका बिहेवियर कैसा है पास्ट में, ऑब्वियसली पास्ट के ही कंडक्ट पे बेस पे उसका जो स्टडी रिपोर्ट है वो बनाया जाएगा, और उसकी कोई मेडिकल अगर हिस्ट्री है तो वो भी प्रोवाइड की जाएगी। In the manner as provided in the adoption regulations framed by the authority. Uh, उसके बाद है थर्ड सबसेक्शन। अब रिसिप्ट हो गई है एक्सेप्टेंस की of the child from the prospective adoptive parents, यानी कि वे एक्सेप्ट करने की रिसिप्ट डालेंगे कि हाँ हम बिल्कुल एक्सेप्ट हैं इस बच्चे को अडॉप्ट करने के लिए। तो उनके पास चाइल्ड स्टडी रिपोर्ट और मेडिकल रिपोर्ट जो है वो साइंड होगी किससे, पेरेंट्स के द्वारा।
इसीलिए ताकि वो उस चीज़ को पढ़ सक पढ़ चुके हैं, उसे एक्सेप्ट कर चुके हैं। और एजेंसी जो है स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी वो दे देगी उनको बच्चे को प्री अडॉप्शन पहले फॉस्टर केयर में और फाइल करेगी एप्लीकेशन इन द कोर्ट यानी कि जब तक अब उन्होंने केवल एक्सेप्ट किया है, लेकिन उसके बाद एजेंसी को कोर्ट में एक एप्लीकेशन फाइल करनी पड़ेगी for obtaining the adoption order कि इस बच्चे को इन पेरेंट्स के पास हम अडॉप्ट करवाना चाहते हैं, जो भी अथॉरिटी का प्रोसीजर है वो अपना लिया गया है। ठीक है, उन्होंने एक्सेप्ट किया, उसके बाद एजेंसी ने कहाँ डाला, कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल करेंगे किसके लिए, अडॉप्शन ऑर्डर के लिए। फोर्थ में है, उसके बाद कोर्ट ने उनको मंजूरी दी, उसके बाद कोर्ट की जो ऑर्डर की कॉपी है सर्टिफाई, वो एजेंसी जो है उनके पेरेंट्स, जो अडॉप्टिव पेरेंट्स है होने वाले प्रोस्पेक्टिव, उनको प्रोवाइड करवा देगी। क्या सर्टिफाई कॉपी किसकी, कोर्ट की, वो उन्हें अपने पास रखनी पड़ेगी ताकि फ्यूचर में अगर कोई भी मसला हो जाता है, कोई डिस्प्यूट होता है, तो वे उनके पास बता सकते हैं कि भाई हमारे पास सर्टिफाई कॉपी है कोर्ट की और हमने इस तरह से अडॉप्ट किया है थ्रू एजेंसी। ठीक है, फिफ्थ में है progress and wellbeing of the child in the adoptive family shall be followed up. उसके बाद जो भी प्रोग्रेस होगी, अथॉरिटी की जो रूल्स होंगे रिगार्डिंग की इंस्पेक्शन वगैरह, प्रोग्रेस क्या है और वेलबींग क्या, बच्चा ठीक वगैरह है, वो सब कुछ बाद में फॉलो होंगे। उसके बाद है सेक्शन 59, उस ये डील करता है इंटर कंट्री अडॉप्शन में। अब इसका प्रोसीजर थोड़ा सा बड़ा है, हमने 58 में पढ़ा इंडिया में जो अडॉप्शन होता है उसमें हमने 5 पॉइंट पढ़े, इसमें थोड़े ज़्यादा 12 पॉइंट्स हैं और थोड़ा प्रोसीजर इसका लंबा है, और क्योंकि बात होती है दूसरे कंट्री की तो किस तरह से है, थोड़ा अथॉरिटी एजेंसी का ध्यान रखेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट में कहता है अगर ऑर्फन, एबेंडन और surrendered child could not be placed within Indian और एनआरआई पेरेंट्स विद इन 60 डेज। ठीक है, यानी कि जो ऑर्फन, एबेंडन और सरेंडर्ड चाइल्ड हैं उसको प्लेस नहीं किया जाता किसी इंडियन एनआरआई के पास और 60 डेज हो चुके हैं। कौन से 60 डेज, यानी कि एक बच्चे को legally free for adoption declare किया था एजेंसी ने और 60 दिन बीत चुके हैं, लेकिन उसे अडॉप्शन में नहीं दिया गया है किसी इंडियन को या एनआरआई को, उसके बाद वो एलिजिबल हो जाता है इंटर कंट्री अडॉप्शन के लिए, यानी कि प्रायोरिटी यहाँ पे पहले दी जाएगी, उसके बाद उसे दूसरे कंट्री में भी अडॉप्ट करवाया जा सकता है। ये प्रोवाइजो कहता है कि children with physical and mental disability and siblings and children above five years, यानी पाँच साल से ऊपर के बच्चे या फिर बच्चे फिजिकल या मेंटल डिसेबल हैं या सिबलिंग हैं तो उन्हें प्रेफरेंस दी जाएगी दूसरे बच्चों के ऊपर इन इंटर कंट्री अडॉप्शन में। ठीक है, उसके बाद आता है सेकंड सबसेक्शन कि एनआरआई और ओवरसीज में जो सिटीजन हैं या पर्सन हैं एलिजिबल जो इंडियन ओरिजिन के, उनको प्रायोरिटी दी जाती है इंटर कंट्री अडॉप्शन, यानी कि हो सकता है वो फॉरेनर भी हों, ठीक है, और हमारे देश से जाने वाले एनआरआई हों या वहीं पे बसे हुए हों, इंडियन ओरिजिन के हों लेकिन वहीं रहते हों, उन पर्सन्स को अबोव किसके, फॉरेनर के प्रायोरिटी दी जाएगी, यानी कि जो वहाँ के फॉरेनर हैं, यानी कि दूसरे देश के जो वासी हैं, उनसे प्रायोरिटी हमारे वाले जो देशवासी वहाँ रहते हैं उन्हें दी जाएगी। सिंपल। थर्ड सबसेक्शन में बात करता है NRI overseas citizen of India या फिर इंडियन ओरिजिन के पर्सन या फॉरेनर। अब इसमें क्या आ गए चारों, सेकंड में क्या थी प्रेफरेंस, थर्ड में क्या इंक्लूड किया फॉरेनर को भी। जो होने वाले अडॉप्टिव पेरेंट्स हैं, who are prospective adoptive parents living abroad irrespective of their religion, यानी कि रिलीजियन को कोई भी महत्व नहीं दिया जाएगा। अगर वे इंटरेस्टेड हैं कि वे अपनाना चाहते हैं कोई बच्चा इंडिया से, तो वो अप्लाई करते हैं अथराइज्ड फॉरेन अडॉप्शन एजेंसी और सेंट्रल अथॉरिटी और concerned government department in their country of habitual residence. यानी कि एक कहानी की तरह याद करेंगे, यानी कि दूसरे देश के जो ये पर्सन हैं ये अप्लाई अपने ही देश में करेंगे। ये तीन तरह की एजेंसी बताई है। फॉरेन अडॉप्शन यानी कि जो भी वहाँ की अडॉप्ट करने वाली एजेंसी होगी, जो भी उसका नाम होगा, उनकी कोई या फिर सेंट्रल अथॉरिटी या कोई भी गवर्नमेंट जो डिपार्टमेंट डील करेगा इन चीज़ों से, उसको क्या करेंगे, अप्लाई, एप्लीकेशन डालेंगे। उसके बाद फोर्थ सबसेक्शन कहता है कि अथराइज्ड फॉरेन अडॉप्शन एजेंसी या सेंट्रल अथॉरिटी, ये तीनों जो ऊपर दी दूसरे देश की हैं, यहाँ आप लिख लेना दूसरे कंट्रीज की, shall prepare home study report. वही फिफ्टी एट्थ में हम पढ़ के आए जो फर्स्ट में, सेकंड सबसेक्शन में, उसी तरह से यहाँ पे भी वे दूसरे देश की जो ये एजेंसी हैं, फोर्थ की जो फर्स्ट लाइनें हैं ये तीन करके दूसरे कंट्री लिख लेना, क्योंकि आगे अथॉरिटीज फिर इंडिया की आ जाएंगी, कंफ्यूज नहीं होना है। ये तीनों कौन सी हैं, दूसरे कंट्री वाली। ये अब प्रिपेयर करेंगी होम स्टडी रिपोर्ट। किसकी करेंगी, अब उनके पास उनके कौन है, सिटीजन यानी कि अडॉप्टिव पेरेंट्स, उनकी क्या करेंगी, होम स्टडी रिपोर्ट तैयार करेंगी और स्पॉन्सर करेंगी उनकी एप्लीकेशन टू अथॉरिटी। अब ये अथॉरिटी जो है फोर्थ सबसेक्शन में, ये है इंडिया वाली, ठीक है। अब वो जो अथॉरिटीज थी तीनों कहाँ की, फॉरेन की, वो किसको देंगी एप्लीकेशन, यहाँ की अथॉरिटी को, इंडिया की अथॉरिटी को। तो application to authority for adoption of a child from India, इसके आगे हम अथॉरिटी के आगे इंडिया कर लेंगे, क्योंकि ये कंफ्यूज नहीं होना है कहीं दूसरे कंट्री नहीं, दूसरे कंट्री वाले होम स्टडी रिपोर्ट तैयार करके और फिर हमें इंडिया में जो अथॉरिटी है उसे एप्लीकेशन देंगे। उसके बाद बात करता है फिफ्थ सबसेक्शन की। अब रिसिप्ट जो एप्लीकेशन की है जो अडॉप्टिव पेरेंट्स की, उसको अथॉरिटी यहाँ वाली एग्जामिन करेगी और अगर उनकी एप्लीकेंट सूटेबल लगता है तो यहीं की एक स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी को देगी कि इस तरह से ये एप्लीकेशन आई है फ्रॉम अडॉप्टिव पेरेंट्स और इन ये इस तरह की इनकी स्टडी रिपोर्ट है और इनको ऐस, इस तरह से अडॉप्ट करना है। सिक्स्थ में है स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी, कौन सी, इंडिया वाली, ब्रैकेट में इंडिया कर लेना, विल मैच चाइल्ड, ठीक है। अब स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी यहाँ के बच्चे के साथ जो स्टडी रिपोर्ट वहाँ की पेरेंट्स की तैयार की गई थी उनको मैच करेगी और चाइल्ड की स्टडी रिपोर्ट और मेडिकल रिपोर्ट भी है वो प्रोवाइड करेगी किसे, पेरेंट्स को, जिसके बदले वो एक्सेप्ट करेंगे। जैसे हमने 58 के थर्ड सबसेक्शन में पढ़ा कि एक्सेप्टेंस होती है, एक्सेप्ट करेंगे चाइल्ड से और रिटर्न कर देंगे वो जो पेरेंट्स हैं साइन करके किसे, एजेंसी को, कौन सी, इंडिया वाली स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी। सेवेंथ में है on receipt of acceptance of the child from prospective adoptive parents, specialised adoption agency India वाली shall file an application in the court. अब ये वाली एजेंसी कोर्ट में एप्लीकेशन सेम जैसे हमने वहां पढ़ा था, एप्लीकेशन डालेगी कि भाई इनको ऐसे ऐसे अडॉप्शन के लिए चाहिए, हमने स्टडी रिपोर्ट दोनों की देखी है, मैच करता है उनका बिहेवियर वगैरह जो भी है, और इनको अडॉप्शन में दे दिया जाए। अब एट्थ में, एट्थ सबसेक्शन में कोर्ट ऑर्डर पास करेगा रिगार्डिंग, ठीक है हम इस बच्चे को इसमें दे सकते हैं अडॉप्शन में दूसरे कंट्री के पेरेंट्स को, और सर्टिफाई कॉपी एक देगी। अब स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी इंडिया वाली shall send immediately the same to authority, क्योंकि अथॉरिटी, अथॉरिटी भी कहाँ की थी, इंडिया की। अब जो है वो एजेंसी इंडिया वाली अथॉरिटी, स्टेट एजेंसी और प्रोस्पेक्टिव अडॉप्टिव पेरेंट्स को क्या करेगी, ये जो सर्टिफाई कॉपी है ये सेंड कर देगी किसकी, कोर्ट की, और पासपोर्ट ऑब्टेन करेगी किसका, बच्चे का, क्योंकि उसे दूसरे कंट्री में जाना है। नाइन्थ में है अब अथॉरिटी जो थी जिसने एजेंसी को दिया था, इंडिया वाली ही चल रही है ये, authority shall intimate about the adoption. अब वो इंडिया वाली अथॉरिटी इमाइग्रेशन अथॉरिटीज जो हैं इंडिया की उसको, और रिसीवन, रिसीविंग कंट्री, मान लो अमेरिका से हैं तो अमेरिका को, और यहाँ की जो इमाइग्रेशन अथॉरिटी हैं उनको बताएगी रिगार्डिंग अडॉप्शन। टेंथ में फिर बात करता है प्रोस्पेक्टिव अडॉप्टिव पेरेंट्स। अब जो दूसरे अमेरिका वाले जो पेरेंट्स हैं वो रिसीव करेंगे बच्चे को इन पर्सन फ्रॉम किससे, स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी से, as soon as the passport and visa are issued to child. यानी कि यहाँ वाली एजेंसी से जो वो पेरेंट्स हैं वो डायरेक्ट क्या करेंगे, बच्चे को ले लेंगे अम, जैसे ही पासपोर्ट और वीज़ा इश्यू हो जाएगा। अब इलेवेंथ में जो ये है ये फॉरेन वाली आ गई। अब फॉरेन एजेंसी, सेंट्रल अथॉरिटी और कंसर्न जो भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, जो भी ऊपर तीन हम थर्ड सबसेक्शन में पढ़ के आए थे, वो इंश्योर करेंगी कि प्रोग्रेस क्या है बच्चे की, क्योंकि अब इंडिया वाली एजेंसी का काम टेंथ में खत्म हो गया। अब आता है इलेवेंथ में जो अमेरिका की अडॉप्शन एजेंसी है वो डील करेंगी टाइम टू टाइम कि बच्चे को किस तरह से उसकी वेलबींग हो रही है या नहीं, क्या वो खुश है या नहीं, और अगर कुछ भी उनको डिसरप्शन मिलती है वहाँ पे तो वो कंसल्ट करेगी विद अथॉरिटी और इंडियन डिप्लोमेटिक जो मिशन उस कंट्री में इंडियन डिप्लोमेट्स होंगे वहाँ के इंडियन डिप्लोमेटिक से ये डिसरप्शन की कंसल्ट करेगी, जो भी आगे मैनर होगा कि आगे हमें क्या करना है इसके रिगार्डिंग या नहीं, ठीक है, और जो भी फर्दर नेसेसरी एक्शन होंगे वो ले लिए जाएँगे। अ फॉरेनर, ट्वेल्थ सबसेक्शन कहता है अ फॉरेनर और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन और ओवरसीज सिटीजन एनओसी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं फ्रॉम कहाँ से, diplomatic mission of his country in India. Okay, तो वो एनओसी भी रिसीव कर सकते हैं। तो ट्वेल्थ बात करता है बस just regarding, uh, NOC, not so important. ऊपर का प्रोसीजर था बस वो सेम ही 58 वाला है, थोड़ा बस एजेंसीज का ध्यान रखना। सेक्शन 60 कहता है procedure for inter country relative adoption. ठीक है, क्या कह रहा है देखिए, क्या प्रोसीजर है regarding inter country relative adoption. एक वर्ड जुड़ गया रिलेटिव, यानी कि मान लो इंडिया के कोई पेरेंट्स हैं और उनके रिलेटिव अब्रॉड रहते हैं, अब उन अब्रॉड वाले रिलेटिव को अडॉप्ट करना है इंडिया के रिलेटिव का बच्चा, तो वहाँ पे वो एनओसी जो है अथॉरिटीज को अप्लाई करेंगे कि उन्हें एनओसी दी जाए और वो अडॉप्ट कर सकते हैं। सेकंड में बात करता है अथॉरिटी फिर इशू कर देगी, सिंपल इसमें यही बात की है, रिसिप्ट उसे मिलेगी और वो इशू कर देगी एनओसी। उसके बाद थर्ड में अडॉप्टिव पेरेंट्स उसके बाद रिसीव करेंगे बच्चे को। सिंपल रिलेटिव हैं तो बस रिलेटिव वाला पोर्शन आ गया, बाकी सेम रहेगा। सेक्शन 61 देखो क्या कहता है, court procedure and penalty against payment in consideration of adoption. यानी कि आप कंसिडरेशन यानी कि कोई भी वहाँ पे पेमेंट रिवार्ड नहीं होगा, ठीक है, किसमें, अडॉप्शन में। तो पहला सबसेक्शन कहता है कि before issuing an adoption order court satisfy करता है कि अडॉप्शन जो है सबसे पहले वेलफेयर ऑफ चाइल्ड के लिए है, ठीक है, adoption is for welfare of child. और बी बात करता है ड्यू कंसिडरेशन की जो बच्चा है उसके विशेस के साथ ही उसे भेजा जाए, ये नहीं कि उसके अगेंस्ट विशेस जाकर और आप कोई अडॉप्शन करें, नहीं, उसकी विश भी वहाँ पे होनी चाहिए। और सी में कहता है कोई पेमेंट नहीं होगी एक्सेप्ट अडॉप्शन फी और सर्विस चार्जेस टुवर्ड्स अथॉरिटी, उसके अलावा कोई पेमेंट वहाँ पे नहीं होगी। यानी कि अडॉप्शन में हम हामा हिंदू अडॉप्शन मेंटेनेंस एक्ट में भी पढ़ा था, पढ़ा हुआ है हमने, मैं वो करवाऊंगी एक्ट, उसमें भी हमने किया है कि जो पेमेंट वगैरह नहीं होती हैं, ठीक है, अडॉप्शन में सेम वही प्रोसीजर है 61 में कि कोई अडॉप्शन के लिए कंसिडरेशन नहीं ली जाएगी और जो भी अडॉप्शन प्रोसीडिंग्स होंगी वो कैमरे में होंगी और 2 महीने के अंदर अंदर उनका निपटारा होना ज़रूरी होगा।
उसके बाद कहता है section 62 additional procedural requirements and documentation, यानी कि डॉक्यूमेंटेशन और प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट्स हैं as per adoption regulations framed by the authority, यानी कि जो बाहर के फॉरेन वगैरह के जो इंटर कंट्री मेनली होता है तो उसके रिगार्डिंग सेक्शन 62 है। सेक्शन 62 के आगे लिख भी सकते हैं इंटर कंट्री जो अडॉप्शन होगा उसमें डॉक्यूमेंटेशन प्रोसीजर ज़्यादा होता है। अ, किसके मुकाबले, जो इंडिया में अडॉप्शन होगा उसके मुकाबले जो फॉरेन में आप दे रहे हैं अडॉप्शन, तो वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स और प्रोसीजर रिक्वायरमेंट्स ज़्यादा होंगी यहाँ के अडॉप्शन के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। और कहता है कि जो भी स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी है यहाँ की, वो 4 महीने के अंदर अंदर जो है निपटारा कर देगी उन अडॉप्शन के प्रोसीडिंग्स का। <clears throat> ध्यान देना यहाँ 4 बात कर रहा है और ऊपर ही सेक्शन 61 में हमने 2 महीने के पढ़ा, तो ये डिफरेंस थोड़ा देख लेना। 61 के 2 में 2 महीने की बात करता है इंडिया वाले बच्चों अडॉप्शन के लिए, 62 के अभी हम जो पढ़ रहे हैं 4 महीने वो फॉरेन के, अ, अडॉप्शन में डील करता है। तो ये 2-4 महीने का डिफरेंस ध्यान रखना 61 और 62 में। ये मैंने वैसे लिख दिया है नोट्स में, आप वैसे नोट डाउन भी कर लीजिएगा। सेक्शन 63 डील करता है अफेक्ट ऑफ अडॉप्शन। दो पैरे हैं, दोनों पैरों में एक ही बात लिखी गई है कि इस तरह से हो जाएगा कि जैसे वो बच्चा अडॉप्टिव फैमिली में ही पैदा हुआ है। दोनों पैरा में यही बात की गई है। A child in respect of whom an adoption order is issued by the court shall become the child of the adoptive parents, or adoptive parents shall become the parents of the child as if the child had been born to the adoptive parents. वही सेम, तो एक लाइन की बात है, a child born in adopt, adoptive family. इसमें और सेक्शन में कोई बात नहीं है ऐसा, ऐसा सच इंपॉर्टेंट, इसलिए मैंने एक ही लाइन में इसको निपटा दिया। सेक्शन 64 कहता है रिपोर्टिंग ऑफ अडॉप्शन, यानी कि सारी इंफॉर्मेशन जो होंगी अडॉप्शन, अ, ऑर्डर्स की, अ, जो भी इशू की गई हैं कंसर्न्ड कोर्ट से, वो फॉरवर्ड की जाएँगी अथॉरिटी को ऑन मंथली बेसिस, यानी कि मंथली बेसिस में आपको बताना है फ्रॉम कोर्ट टू अथॉरिटी कि भाई इतने इतने बच्चों को अडॉप्ट करवाया गया है, कहाँ, इन-, इंडिया में और बाहर, ठीक है। सेक्शन 65 कहता है स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसीज, यानी कि हमने इतना पढ़ा कि ये एजेंसीज होती हैं तो ये क्या है, 65 डिफाइन करता है, पीटी मार्क कर लेना, डायरेक्ट भी आ सकता है, अ, ये कहाँ पे डिफाइन है।
तो स्टेट गवर्नमेंट बनाता है सबसेक्शन वन में शैल रिकॉग्नाइज एक या उससे ज़्यादा इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशंस हर डिस्ट्रिक्ट में बनाएगा कौन? State government as a specialised adoption agency in such manner as may be provided in the adoption regulations framed by the authority for rehabilitation of orphan, abandon और सरेंडर। तीन तरह के ये यही बच्चे होंगे, इनका नाम याद रखना, ऑर्फन, अबेंडन और सरेंडर, थ्रू अडॉप्शन और non institution care. State agency जो है उसके बाद नेम, एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल तैयार रखेगी किसकी, किस किस डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन सी स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसीज हैं, रिगार्डिंग कॉपीज ऑफ सर्टिफिकेट और लेटर ऑफ रिकॉग्निशन और रिन्यूअल टू अथॉरिटी। थर्ड फिर बात करता है स्टेट गवर्नमेंट जो है shall get every state government हर स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी को साल में एक बार क्या करेगी, इंस्पेक्ट करेगी। और फोर्थ बात करता है अगर कोई भी डिस्क्रिपेंसी पाई जाती है तो पचास हजार रुपए का वहां पे जुर्माना हो जाएगा। और अगर वो रिपीट करते हैं, बार बार रिपीट हो रही है, तो ऐसी एजेंसी की जो रिकॉग्निशन है वो स्टेट गवर्नमेंट वापस ले लेगा। ठीक है, तो 65 काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है section 66, adoption of children residing in institution not registered as adoption agencies, यानी कि वो इंस्टीट्यूशन जो रजिस्टर्ड नहीं, नहीं है इस एक्ट के लिए या फिर उनको स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी ने रिकॉग्नाइज नहीं किया है और वहां पे बच्चे हैं, तो उसके कैसे रूल्स होंगे। ठीक है, अडॉप्शन ऑफ, उनका अडॉप्शन तो होगा लेकिन फिर उनका किस तरह से डील करेगा वो कहता है सेक्शन 66। तो सबसेक्शन 1 कहता है all the institutions registered under this act which may not have, यानी कि रजिस्टर्ड तो हैं लेकिन रिकॉग्नाइज्ड नहीं करता है एज स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसीज। ठीक है, यानी कि वो एक्ट रजिस्टर्ड तो हैं लेकिन जो रिकॉग्नाइज्ड नहीं है इन एजेंसी की तरह, क्योंकि ये अडॉप्शन एजेंसी तो यही है ना, इसीलिए। Shall also ensure that all orphan, abandoned, surrendered children under their care are reported, produced and declared free for adoption by the committee. किस सेक्शन में पढ़ा था? सेक्शन 38 में, कि चाइल्ड जो है उनको डिक्लेयर करना लीगली फ्री फॉर अडॉप्शन। तो वही ये कहता है कि इंश्योर करेगी कि वो बच्चे जिनको ऐसे इंस्टीट्यूशन पैदा कर रहे, सॉरी अडॉप्ट कर रहे, करवा रहे हैं दूसरे उनसे, तो क्या वो उन्होंने पहले ऐसा कुछ डिक्लेयर किया है that they these child are legally free for adoption as per section 38, ये इंश्योर करेगी। उसके बाद सेकंड सबसेक्शन कहता है कि ये जो इंस्टीट्यूशन है ये एक फॉर्मल लिंकेज बनाएँगे किन के साथ? जो रजिस्टर्ड स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी हैं उनके साथ, ठीक है। और यानी कि लिंकेज का ये आप समझ लीजिए कि ये इंस्टीट्यूशन को टच में रहना होगा स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी के साथ कि भाई हम इस तरह से अडॉप्ट करवा रहे हैं बच्चे और ऐसे ऐसे 38 का भी हमने रूल फॉलो किया है। थर्ड में वही बात करता है, कॉन्ट्रावीन अगर करता है एक या दो को तो वहां पे पचास हजार का जुर्माना और अगेन डी रिकॉग्नाइज कर सकती है कौन? गवर्नमेंट। उसके बाद बात करते हैं सेक्शन 67 में स्टेट अडॉप्शन रिसोर्स एजेंसीज। ये कहाँ होंगी? ऑब्वियसली स्टेट गवर्नमेंट करेगी और स्टेट में होंगी, ठीक है। और स्टेट की एक अडॉप्शन एजेंसी होगी और ये अपॉइंट करेगी स्टेट गवर्नमेंट, मेनली इसमें यही बात है। 68 में आती है सेंट्रल अडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी। तो सेंट्रल जो अडॉप्शन रिसोर्स एजेंसी होगी, अथॉरिटी कह, भी कह सकते हैं, एग्जिस्टिंग जो एक्ट से पहले थी वही बाद में भी मानी जाएगी जो बाद में इस एक्ट के बाद आई है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूट हुई है। उसके बाद कहता है क्या क्या वो फंक्शन करेगी, मेनली इसमें यही बताया है। तो वो प्रमोट करेगी जो इन कंट्री और इंटर स्टेट जो भी अडॉप्शन होंगे उनसे डील करेगी। और सेकंड कहता है रेगुलेट करेगी इंटर कंट्री अडॉप्शन को, फ्रेम करेगी regulation on adoption and related matter from time to time. D में कैरी आउट करेगी function of central authority under Hague convention. हमने पहले भी एक पढ़ा, बार पढ़ा था, ये आ सकता है इस तरह का, कन्वेंशन के नाम दे दें। तो Hague convention on protection of children and cooperation in respect of inter country adoption. और ई में कुछ भी ऐसा अलग सा फंक्शन जो होगा वो कर सकती है, ठीक है। सेक्शन 69 में है स्टीयरिंग कमेटी। तो स्टीयरिंग कमेटी क्या होगी? स्टीयरिंग कमेटी का मतलब होता है संचालन समिति, ठीक है, हिंदी में भी थोड़ा हो जाएगा हमारा संचालन समिति। The authority shall have a steering committee. तो इसमें देखो क्या होगा, जो डब्ल्यू सी डी यानी कि वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की सेक्रेटरी होगी वो यहाँ की चेयरपर्सन हो जाएगी। अब वहाँ की ज्वाइंट सेक्रेटरी जो है, जो डील करती है अथॉरिटी से, वो हो जाएगी यहाँ पे मेंबर एक्स ऑफिशियो, ठीक है। और दूसरा जो ज्वाइंट सेक्रेटरी होगा रिगार्डिंग फाइनेंस से डील करती है, ये सभी डब्ल्यू सी डी के होंगे, women and child development government of India, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट में आएंगे, ठीक है। वो भी एक्स ऑफिशियो हो जाएगा। एक स्टेट अडॉप्शन रिसोर्स एजेंसी आएगी और दो स्पेशलाइज्ड अडॉप्शन एजेंसी। और क्या क्या होंगे उस अथॉरिटी में? एक अडॉप्टिव पेरेंट और वन अडॉप्टी, यानी कि जो अडॉप्टिव पेरेंट होंगे, अडॉप्टी जिसको अडॉप्ट करना है। एक एडवोकेट होगा, एक प्रोफेसर होगा, 10 साल का फैमिली लॉ में एक्सपीरियंस हो, और मेंबर सेक्रेटरी होगा जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होगा ऑर्गेनाइजेशन का। सिंपल है, ऐसा कुछ इसमें नहीं है, नॉट सो इंपॉर्टेंट। उसके बाद है क्राइटेरिया क्या होगा सिलेक्शन नॉमिनेशन का, तो जो भी प्रिस्क्राइब्ड होगा। थर्ड में फिर इनके फंक्शन आते हैं, तो फंक्शन कुछ सेम ही है जो हम पहले पढ़ के आए हैं। ओवरसी करेगी फंक्शनिंग ऑफ अथॉरिटी, रिव्यू करेगी वर्क, और एनुअल बजट को अप्रूवल देगी। मैंने एक एक वर्ड में लिख दिया है, आप बेरेक्ट के आगे भी लिख सकते हैं सब सेक्शंस के आगे। और रिक्रूटमेंट रूल बनाएगी, सर्विस रूल बनाएगी, फाइनेंशियल रूल बनाएगी, और डी में कोई भी ऐसा फंक्शन नॉट सो इम्पॉर्टेंट। उसके बाद है स्टीयरिंग कमेटी महीने में एक बार मीट करेंगी, ये इंपॉर्टेंट है, पीटी मार्क कर लेना। हेडक्वार्टर जो भी फंक्शनल नेसेसिटी के अनुसार सेटअप किया जाएगा वो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है सेक्शन 70। सेक्शन 70 कहता है पावर्स ऑफ अथॉरिटी, ठीक है, क्या क्या अथॉरिटी की जो है पावर होंगी। तो ये कहता है issue instruction to specialised adoption agency, children home, यानी कि देखो अथॉरिटी होगी, अब जो उसके अंडर में जितने भी ये चीज़ें आ रही हैं, कौन-कौन सी एजेंसीज हैं, इनका जो है इंस्पेक्शन एक तरह से ये काम सही से कर रही हैं, तो ये फंक्शंस पावर्स ये याद नहीं किए जाते, ये एक लॉजिक लगा के भी लिखे जा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि याद करना हर किसी का फंक्शन पावर थोड़ा सा, अ, टेडियस काम हो जाता है, ठीक है। उसके बाद है recommend to the concern government और authority to take appropriate action, यानी कि कोई फंक्शनरी काम नहीं कर रहा, नॉन कंप्लायंस कर रहा है किसी इंस्ट्रक्शन को, तो उनके खिलाफ एक्शन लेना। फॉरवर्ड करना सी में है any case of persistent non compliance of its instruction by any official या फंक्शनरी, और कोई भी अगर ऐसा केस होता है तो मजिस्ट्रेट के पास। फिर 346 of the code of criminal procedure, तो ये सब फंक्शंस वगैरह में है कि कहाँ कहाँ पे वो उनको मेनली इशू कर सकती है गाइडलाइन, नाम नहीं मानते तो क्या फिर करेगी, मजिस्ट्रेट के पास पावर है डील वगैरह करने की, ठीक है। 71 में कहता है एनुअल रिपोर्ट ऑफ अथॉरिटी, ये मैंने तो एनुअल रिपोर्ट ऑफ अथॉरिटी देखो क्या कहता है कि सबमिट होगी एनुअली किस पे, सेंट्रल गवर्नमेंट पे, सिंपल। और जो एनुअल रिपोर्ट होगी वो दोनों हाउसेस के आगे रखी जाएगी, सिंपल, इसमें और कुछ खास बात नहीं है। 72 में है grant by central government. Central government जो भी ड्यू पर अप्रोप्रिएशन करने के बाद जो भी पार्लियामेंट बनाएगी कानून द्वारा उसके हिसाब से लागू करेगी, तो not so important. Accounts and audit of authority है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना, प्रिस्क्राइब्ड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और CAG comptroller and auditor general जो होगा उसके कंसल्टेशन के साथ अकाउंट्स और ऑडिट बनाएगी। तो accounts audited by CAG, CAG के राइट प्रिविलेजेस वगैरह ये आप इतना देख लीजिएगा। अकाउंट्स एनुअली फॉरवर्ड होते हैं to central government by that authority, और हर हाउसेस के आगे जो भी रूल्स रेगुलेशन ऑडिट रिपोर्ट होगी वो रखी जाएगी। तो सेवेंटी थ्री तक हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। एक और video में चैप्टर नाइन और टेन दोनों कवर हो जाएंगे। ये मैंने इसलिए जल्दी करवाई, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, रिगार्डिंग, क्योंकि इस पूरे एक्ट में काफ़ी प्रोविजन है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इनसे ज़्यादा, लेकिन हाँ एक बार पढ़ना ज़रूरी होता है, इसीलिए मैंने आपको बता दिया, अदरवाइज not so important, ठीक है। जल्दी जल्दी कर दिए मैंने, एक मिनट में ही निपटा दिए हैं सारे जो मैंने आपको बताती रही हूँ। साथ साथ प्लीज़ उनका रिवाइज करते रहिएगा, क्योंकि थोड़ा सा एक्ट लंबा हो जाता है ये। और अगर आपको समझ आया हो यहाँ तक, सेवेंटी थ्री हमने कवर कर लिया है, तो video को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.